सलाम उलिकम विवर्स मैं उमेद करता हूँ कि आप सब फिट फार्ट होगे मैं हूँ मुअमद अरहम नवीद और हमसे पैरेट सेंट टकनालोजी चैनल में आपको वेलकम करता हूँ तो विवर्स आज की वीडियो का टापिक इस चीज के बारे में है कि अस्ट्रेलिन पैरेट्स यां बज़िस पैरेट्स की कौन-कौन सी नसले हैं कि मुटेशन से कौन-कौन सी हैं या किस-किस नसल में ये पैरेट्स पाई जाते हैं तो अपना टापिक स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें अगर ये वीडियो आपको पसानद आए या कोई भी क्वेशन करना हूँ आप मुझे कॉमेंट कर सकते हैं या फेस्बूक पर भी कॉंटेक उसी नसले पाई जाती हैं तो मैं कोशिच करूँगा कि जितनी भी किसम के पैट्स पाई जाते हैं वो आपको बताने की कोशिच करूँ और उन तमाम पैरेट्स की नसलों को पिक्चर के साथ आपको समझाने की कोशिच करूँ तो मैं उमीद करता हूँ कि ये वीडियो आप में पाई जाते हैं एक green और एक blue यानिके एक सबस रंग में और एक नीले रंग में यह दो color ही पाई जाते हैं जैसा कि मैं आपको picture में दिखा रहा हूं यह देकिन यह green color में है और यह जो आपको picture दिखा रहा हूं यह blue color में है तो viewers जो आप picture में देख रहे हैं कि दोनों बजरी जो तोते हैं यह मुकमल green color में है यह मुकमल blue color में है लेकिन इनके पड़ों के उपर dots बने हुएं, इनके पड़ों के उपर circle नमा black दब्बे बने हुएं काले दब्बे बने हुएं आंखे इनकी black होते हैं तो यह बजरी जंगली तोते के लाए जाते हैं तो याद रिखेगा जो बजरी तोते हैं वो धो रंग में पाई जाते हैं green और blue सबज और निले रंग में और वो pure color होता है मुकमल उनका एक ही रंग होता है और पड़ों के उपर काले दब्बे पड़े होते हैं अब बात करते हैं दूसरी जो नसल है उसके बारे में तो viewers जो दूसरी नसल है वो pite के बारे में है अब pite किस रंग में होते हैं जैसा कि आप picture में देख रहा हैं कि pite जितने भी हैं वो दो से तीन रंग में पाए जाते हैं यानि mixture of colors color का mixture होता है उनके अंदर कहीं पर green color का circle होगा सबस color का दाइरा बनाओगा कहीं पर spot जिया वो blue color का हो सकता है यानि कि दो तीन color का mixture हो तो वो pite कहलाते हैं लेकिन अगर eyes की तरफ आएं अगर तो eyes black हैं लेकिन उसमें adult की बात करूं black है और उसमें white circle है तो आपने याद रखना है कि simple pite है अगर तो आप pite का कोई ऐसा parrot buy करें जिसकी eyes के अंदर white ring नहीं है सफेद circle नहीं है तो आपने समझ लेना है कि early pite है ये pite सिरफ नहीं है ये early pite है तो याद रखिएगा जो दूसरी नसल है वो pite के बारे में है जो के colors का mixture होता है अब बात करते हैं तीसरी नसल की जो के red eye के बारे में है तो viewers red eye हमें नाम ही जाहिर कर रहा है कि सुरख हांखों वाला यनिके जो भी parrot simple color में होगा तो वो red eye के हलाएगा अगर आंके सुरख color में है तो वो red eye के हलाएगा तो viewers आप बात करते हैं फूर्थ नसल के बारे में जो के fellow के बारे में है तो viewers याद रखिगा जो fellow है वो red eye से ज्यादा expensive है वो ज्यादा महंगा है red eye की निस्बत तो जब भी आप fellow को खरीदने जाए तो उसकी आंके तो सुरख होंगी लेकिन आंकों के सुरख होने के साथ-साथ उसके पड़ों पर black spot भी बने होंगे जैसा के picture आप देख सकते हैं कि इसके पड़ों पर black spot बने हुए हैं और आंके सुरख है तो यह fellow कहलाएगा तो viewers अब बात करते हैं fifth kind की के पांचवी नसल में कौन सा parrot आ जाता है तो viewers अब हमारे पास है spangle spangle जो है वो pide के तरह ही दिखता है spangle जो है वो pide के तरह ही दिखता है जैसा कि मैं picture में दिखा रहा हूँ इसमें भी color का mixture होता है लेकिन spangle दो तरह का सिरफ हो सकता है एक green color में और एक blue color में सबज color में या नीले color में spangle दो color में ही हो सकता है याद रखी गए एक नीले color में और एक green color में लेकिन pide में और spangle में क्या फड़काएगा कि spangle जो है उसके पड़ों पर darts बने होंगे जैसा कि picture में मैं आपको दिखा रहा हूँ कि पड़ों में circle नमा dart बने होंगे अगर तो पड़ों में dart है और pied नमा है कि mixture of color है लेकिन दो color में green और blue सबस और निले color में है और पड़ों पर darts है तो आपने समय लेना है कि यह spangle नसल का प्रिंदा है अब बात करते हैं sixth kind की तो viewers जो sixth नसल हमारे पास आती है वो split के बारे में है अब split में भी दो तरह की birds पाय जाती है एक lotino और एक albino अब याद रखेगा कि lotino और albino में फड़क क्या है तो viewers जो split albino है वो white कलर में पाया जाता है और जो split lotino है वो yellow कलर यादि के पीले कलर में पाया जाता है अब फड़क क्या है दिखते ये red eyes की तरह के ही है जैसा के red eyes भी white और yellow कलर में यादि के पील और स्फेद कलर में ही पाया जाते है उसी तरह split भी white और yellow color में पाई जाता है लेकिन फड़क क्या है कि red eyes की eyes जो है वो सुरख होती है red eyes की आँखे सुरख होती है लेकिन जो split है इनकी आँखे सुरख नहीं होती और दूसरा main फड़क इसमें ये आजाता है कि red eyes जो है उनके male की जो nose है pinkish type होती है pink color में पाई जाती है लेकिन जो split में male होता है उसकी blue color में nose पाई जाती है जैसा कि आप picture में देख रहे हैं जैसा कि बजरी तोतों की होती है तो ये फड़क था red eyes में और split में अब split में अगर तो white color होगा तो वह albino है अगर yellow color होगा तो वह lotino है तो ये चीज याद रखिएगा तो मैं उमीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफी knowledge देगी और कोई भी question करना हुआ मुझे comment कर सकते हैं वीडियो को like करें subscribe करें share करें thank you so much दौ में याद रखिएगा अल्ला हाफीज